किसान भाइयों, इन दिनों हमारे कई किसान भाई मटर, लाही, आलू या गन्ने के खाली हुए खेतों में बेमौसमी धान या कम समय में पकने वाली किस्में लगाते हैं और उचित पानी की व्यवस्था वाले क्षेत्रों में कम समय में व कम खर्चे में ये फसल अच्छा मुनाफा दे जाती है। तथा इन दिनों धान की फसल में बहुत अधिक कीटों व बीमारियों का प्रकोप तो नहीं होता है, मगर कुछ खेतों में जमीन में पाया जाने वाला बिल्कुल बारीक धागे के आकार का केचुआ नुमा कीट पाया जाता है, जिसे लाल सिलाई या बारीक केचुआ के नाम से लोग जानते हैं। और ये कीट धान की रुपाई के चार से पाँच दिन बाद ही खेत में पैदा हो जाता है और बहुत ही तेजी से इसकी बढ़वार होती है। तथा ये कीट जिस खेत में बहुत अधिक होगा उस खेत में धान की फसल एक सार बराबर नहीं दिखाई पड़ती है और खेत में जाकर देखने से पता चलता है कि कहीं-कहीं पर फसल बहुत अच्छी है और कहीं-कहीं पर बहुत कम कल्ले भी दिखाई देते हैं, क्योंकि ये कीट पौधों की जड़ों के आसपास बहुत अधिक पाया जाता है तथा ये अपने आप को धान की जड़ों के आसपास लपेट लेता है, यानी जड़ों को सुचारू रूप से खेत में फैलने नहीं देता, जिससे हमारी फसल की बढ़वार व कल्ले बिल्कुल भी नहीं बन पाते हैं। इसलिए इस कीट की रोकथाम के लिए इमिडाक्लोप्रिड सत्तर परसेंट की मात्रा लगभग सौ ग्राम प्रति एकड़ की दर से हम जब भी यूरिया युक्त उर्वरक देते हैं उसी वक्त खाद में मिलाकर छिड़काव करने से इन कीटों पर पूरी तरह से कंट्रोल पाया गया है। इसके अलावा आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट एस एल जिसकी मात्रा दो सौ से ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ या क्लोरोपेरीफॉस पचास परसेंट की मात्रा चार सौ एम एल प्रति एकड़, इनमें से कोई भी एक दवा खाद में मिलाकर छिड़काव करने से ये कीट पर कंट्रोल हो जाता है। या फिर अगर खाद में ना डालकर तो आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ परसेंट एस एल की मात्रा अस्सी एम एल प्रति एकड़ प्लस क्लोरोपेरीफॉस पचास परसेंट की मात्रा तीन सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इन दोनों को एक साथ मिलाकर, यानी दोनों का अलग अलग घोल बनाकर और बाद में एक एक करके स्प्रे पंप में डालकर इन दोनों का एक साथ स्प्रे भी किया जा सकता है। और अगर पंद्रह से बीस दिन बाद ये कीट के कहीं-कहीं पे दोबारा लक्षण दिखाई देते हैं तो हम इन दवाओं का दोबारा भी छिड़काव कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि धान के खेत में चार से पाँच दिन तक पानी रहता है तो ये कीट अपने आप पैदा हो जाता है और ये पौधों की नई जड़ों का विकास भी नहीं होने देता। और हमारे बहुत से किसान भाइयों का कहना है कि हमने अपने खेत में बहुत बढ़िया खाद दवा का प्रयोग किया है, मगर फिर भी हमारी फसल के कल्ले ज़्यादा नहीं बन पाए। तो फसल के कल्लों का अच्छे से विकास ना होना ये भी एक कारण होता है। ये बहुत छोटी-छोटी बातें हैं, मगर हमें इन बातों पर गौर करना चाहिए। तो किसान वीरों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती है तो आप भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको खेती से जुड़ी जानकारी समय-समय से मिलती रहे। धन्यवाद।